हेलो फ्रेंट्स वेलकम तू डॉल्फिन अप्लाइंस चैनल आप सपी का खुब खुब सागत है हमार यूट्व चैनल में है दोस्तो आज की वीडियो स्पेशली डिफरंट डिफरंट प्रोड़क्स की लेके आया हूं दोस्तो तो वीडियो को स्टार्ट से लेके एंटक वाई थी तो आज हम पूरी मशीनों का सभी मशीन तयार हो चुकी है उनका वीडियो आपके सामने रख रहे हैं और जिनोंने मशीन हमारे से खरीद दी है उनको भी दिखाएंगे और आपके लिए भी न्यू प्रोड़क्त क्या होती है कौन सा बिजनेस करके कितना इरेन कर स समझ सके वेसे सबसे पहले बता दू दोस्तों कि हमारी कस्टमर रहेते करनाटका से उन्होंने मशीन बुकिंग की ती यहां पर विजीट करके गए ते और एकी मसीन लेने के आए ते लेकिन एक साथ पांच मसीन बुकिंग कर दी क्योंकि उनको अलग अलग प्रोड़क्त ब सिरेंगे वह सब कांटाइए तो इवेंट सेम स का नाम है चैतक इवेंट साम देख सकते हैं यहां पर चैतक इवेंट लिका हुए सबसे पहले मेन इंपोरटन हमारे कस्टमर थे उनकी दो ही मशिन इंपोरण थी यह एक मशीन थी और एक इस सौफ्टी आज्ट क्रीम मशीन थी लेकिन बागी की तीनों मशिन उन्होंने यहाँ पर आके सिलेक की कि यह मशिन बोट अच्छी हम मोडल में भी यूज कर सकते हो कहीं पे भी बजार में मार्किट में घुमा के भी अपना एक खुद का बिजनेस कर सकते हो यह मशीने आठ फ्लेवर की मशीने इसमें डिफरेंट अलग-अलग आठ वेराइटिस निकलती है जिसमें छे सोडा वाली वेलाइटी है दो जूस वाल वेराइटी निकलती है एक बार इसको टेंग को फूल कर देंगे चीलिंग कर देंगे एक बार मसीन के अंदर से 1500 गलास का बेकप मिलेगा आपको 1500 गलास आप बजार में कहीं पे भी जाके बिजनेस कर सकते हो विदावट इलेट्रिक सिटी ओनली इन्वेटर बेटरी आपको लगाना है ओनली इलेट्रोनिक नल्स को चलाने के लिए बाकी कोई पावर या कंप्रेसर उठाने का जरूरत नहीं है एक बार आपने पानी ठंडा कर दिया आप बजार में 50 गंटे में कभी भी बीजनेसे कर सकते हो एक गलास 200 ml का बनाने का खर्चा आपको दो रुपे में गिरता है जίαςसे आप कोई भी फ्लेवर बनाते हो जैसे फ्रूट भी अरे है जीरा मसाला फेंटा यह टम जा थायप का ड्रिck बनाते हो तो एक गलास बनाने का खर्चा 2 गंटे होता है बाजार में आपको 8 गंट प्रूपिट मिलता है अगर आप यह मशीन गाली के अंदर र यह मसीन दो पार्ट में रहें गिए एक पार्ट यहां तक का पार्ट हैं दूसरा पार्ट इसका इसका इसको आप लगा कर सकते हैं अगर आपको दुखा निया तो घड़ को आदी तो आदी मशीन उठा के गाड़ी के कोई बॉक्स से वहां पर बिठा देनी हैं जैसे था-ठा आती यह उमिन है उसमे आप सानी से इसको युजे कर सकते हैं कि आपके यह पे लेवल में कितना ओट पानी भरा हुआ है दोस्तो। यह फार लेवल से चेक बाहर से पाईप से कर सकते हो यह मशीन के अंदर कितना आप पימटी पानी बच्चा हुआ है यहां पे पीछे अमने कूलिंग शिच्टम कंप्रेशर सिस्टम लगाया होगा । टील पोरा स्थिल का बॉक्स यह पूरा पॉरा उपर कसी इस मेंने पीछे का बेक लूप के पीछे का साइड पूरा कवरिंग बनाई हुआ हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे वेंटिलेशन एरी आए पूलिंग कमपरेशन इसको वेंटिलेशन मिलेगा असानी से यहाँ पे टेंपरेचर मीटर है कितना पानी मशीन के अंदर चील्ड ठंड़ा ह यहाँ पे आपको डिगरी के इसाब से सो करेगा कि प्लस पांच का है प्लस चार प्लस तीन जीरो माइनस वन माइनस टू कितना आपको चीलिंग ठंड़ा करना है यहाँ से डिस्प्ले में से सेट कर सकते हो आपको वाटर कितना ठंड़ा और कितना गरम नॉर्मल सिस्टम च अब बीजनेस करना है एक जगा पर दुकान पे लगाना है दुकान का काम कीजिए जब गाली पे लगाना है दूस्तो तो मसीन को उठा के कहीं फेश्टिवल पहल फंक्सन मेला है वहां पे ले जा के भी आप बीजनेस कर सकते हो मशिन लेके मशीन को वेसे बाजर में दोस्तों जो मशीने मिलती है वह क्या रहती है कि स्आइड मोडल ऑंली स्आप में यूजो जोंавती है लेकिन यह मशीन ए2 1-1 Понच積ा सुप्टी यसक्री मशीन 222 का लेटेस मोडल प्रिमियम प्लेटेन्यम मॉडल अचुन है दोस्तों आफें दे इंडिया में फॉर्स्ट डिजाइन की मशीन दोस्तों इस टैप की डिजाइन इस टैप की मशीन आपको मार्किन में दूसरी कोई कम्पनी या दूसरी कोई ब्रैंड के अंदर यह चीज देखने मिले की भी नहीं दोस्तों डॉबल कंपरेसर सिस्टम तर्च डिस्प्ले पूरी स्टीनले स्टील की बोडी है एक घंटे में 300 कौन या सारे 300 कौन तक आप मशीन में से निकाल सकते हो दोस्तों प्लस इसमें डिजीटल एरपम सिस्टम डाला हुआ है जिससे आस्क्रीम को स्मूथ और क्रीमी बनाया जाता है वैसा डिजीटल एर सिस्टम है और एर सि सिस्क्यूरीटी फंक्शन मतलब कि कल सुबह मशीन में कोई फोल् нес पहले मशीन ऑपको गाइड एकर मशीन में यह फोल्ट आया है उसको आप्रिज और कोई आ यह सीदा को ऐसा हो गया क्या तो सिदा और मॉतर उडा दिया इसा नहीं इसमें जैसे 250 फोल उपर से पावर आन आएकर 20W बढ़ गया 270 हो गया तो अटोमेटिक मशीन बंद हो जाएगी और डिस्प्ले पे रिजन आएगा हाई वोल्ट के इसाब से मशीन रुखी है मॉटर हीटिंग होगी है तो मशीन आटोमेटिक बंद हो जाएगी बाकी सब मशीन मॉटर जल जाएगी तब खड़ी होगी लेकिन इसमें मॉटर हीट होगी तब खड़ी रहे जाएगी और डिस्प्ले पे सो करेगी क्या मॉटर हीटिंग बेल्ट लूज हो जाएगा तो डिस्प्ले पे सो करेगी बेल्ट लूज है और उसको सॉल कैसे करना है रिसोल्यूशन का भी डायोगराम वीडियोगराफी डिस्प्ले के अंदर सो करेगी तो स्ट्रैप की स्मार्ट सिष्टम वाली मशीन आस तक मार्कित में कहीं पर भी उपलबद नहीं है और दोस्तो ये मशीन बजेटेबल मॉडल है आपके बजेट एरिया में फिट हो जाती है दोस्तों को इतनी हाई किम्मत नहीं है बाकी सब मशीनों की कमपेर में मशीन की इतनी कोई हेवी किम्मत नहीं है दोस्तों और मशीन के अंदर दोस्तों एक कौन बनाने का खर्चा आपको साले 5-6 रुपे में गिरता है बजार में आप आसानी से 15 रुपे तक सेल कर सकते हो वेराइटी बना के ड्राइफरोट डाल के टॉपिंच डाल के ट्रिंकल्स डाल के 30 रुपया, 40 रुपया, 60 रुपया, 100 रुपया तक का कॉप प्याली या कोन आप बना सकते हो श्रीन के अंदर से डिफरेंट डिफरेंट लुक देखे तो दोस्तो बहुत ही औच्छा बिजनस है आस्क्रीम कालाра कर दोस्तों तो ईब हमारे कस्टमर ने फील कर सकते है इसमें घंस वाला फील नहीं कर सकें गो इन नॉन-कार्मोनेटिक कोई-बी行了 इसमें से fill up कर सकेंगे प्लस यहाँ पे washer भी दिया है bottle खाली wash करने के लिए bottle को टांगने के लिए यहाँ पे bottle है plus separate punch को seal करने के लिए automatic sealing machine है इससे आप seal कर सकते हो जो punch लेते हैं पांच रुपय वाले जो पेपसी का पांच लेता है पांच को sealing करने के लिए sealing machine है plus ml को variation करने के लिए यहाँ पे ml variation system दिया है दोस्तो 20 ml के लेकिए पांच लीटर तक का product fill कर सकते हो जैसे कि आपने 200 ml select कर लिए और एक बार बटन दबाएंगे तो 200 ml ही गिरेगा एक बुंद ज्यादा नहीं गिरेगा एक बुंद कम नहीं गिरेगा दोस्तो और यहाँ पे कैपिंग है दोस्तो धक्कन को कैप करने के लिए कैपर दिया गया दोस्तो इससे आप आसानी से धक्कन को कैप कर सकते हो तो एकी machine के अंदर दोस्तो हमने all-in one function दे दिया है बोटल वाशर भी इसी में बोटल फिलर भी इसी में सीलिंग भी इसी में कैपिंग भी इसी में तो all-in one machine है दोस्तो बहुत ही latest machine है वाल्टसेल बिजनेस हसा निसे कर सकते हो एक घंटे के अंदर आप 300 बोटल या 300 पाउच का प्रोड़क्शन कर सकते हो जो रीटेल में बोटल 10 रुपे में जूसकी मेंगो माजा फुर्टी बिक्ती हो आपको घर में 5 रुपे में पड़े की दोस्तो वाल्टसेल में आप उसको 8 रुपे तक दे सकते हो एक बोटल पे 3 रुपे का नेट प्रोफिट मिलेगा रोजाना 13 रुटल का आप सेलिंग करते हो प्रोड़क्शन करें करके रुपे तो रोजाना 8-9 रुपे गा नेट प्रोफिट है बिजनेस करके आपको मिलेगा दोस्तो तो अगर आपको वोलसेल का बिजनेस करना है तो आप ये मशिन लेके अपना एक खुद का रोजरा रोजगार खुचका मार्केटिंग खुद का एक बिजनेस कर सकते हो दोस्तों नेक्स्ट में दोस्तों पॉपकोर्न मेकिंग मशीन है पॉपकोर्न की मशीन आपने बहुत सारी देखी होगी दोस्तों लेकिन यह मशीन है पूरी ट्रोली काट सिस्टम है दोस यह मसीन इलेट्रिक से चलने वाली है लेकिन आपको अगर इन्वेटर बेटरी से चलानी है तो भी आप इसको चला सकते हो दोस्तों यहां पर इसका ग्लास किस्टा में पूरा कांच दिया गिया दोस्तों अगर ट्रोली का यूज नहीं करना है आपको तो ओनली मशीन ही फॉल तो इसका टब है तो में उसके दाने रहते तेल है निमक है हर्दर है बटर है चीज ए कैसा वननाना है वन टाइम रेसिपी डाल के यहां पे पूरा श्टोरेज आगी बना बना के स्टोर कर देना है अपको अंदर लाइटिंग सिस्टम भी दिया और हीटर भी दिया गिया द आपके महिस्ताब साप इसको मोडिफाइ कर सकते हो दोस्तों उसके बाद नेक्स्ट मॉडल है हमारा कॉटन केंडी मशीन है आप देख सकते हूं बुड़ी का बाल जिसको बोलते हो मशीन है यह भी यह कस्टमर की यह जो नाम बोला था चेतक इवएंट्स करके उनका ही मशीन ह यहां से आप जो बुड़ी के बाल रहते हैं बना बना के दोस्तों कस्टमर को सप्लाइ कर सकते हो पेकेजिंग कर सकते हो एक सथ बीस पेक पचास पेक सो पेक थेली बना के स्टोर कभी कर सकते हो लाइव किसी को देना है तो लाइव भी दे सकते हो दोस्तों यह भी पूरा पूरा चारओ साइट से la Changing । यहां भी रखने है पैसा कोई भी सवपना अर रख सकते हैं यहां पे इसका टाइमर दी ऐ उते को एपने हिसाब से अगर, पिक शल्डास मॉडिपाइं करते हो अगर क्या ही नहीमर ही सिस्टम नहीं कर सकते हो एक केंडी बनाने का खर्चा दोस्तों दो रुपे का गिरता है बजार में 15 रुपे तक एक केंडी सेल होती है अगर दस रुपे में भी आपको आठ रुपे का नेट प्रॉफिट मिलता इसके अंदर तो दोस्तों यह बहुत ही अच्छा बिजनेस आज की तारीक में सबसे तदा करने वाला बिजनेस है और यह सभी मंशिन हम ने बता है दोस्तों 2022 के लेटेस बिजनेस है लेटेस प्रोग्रामिंग बिजनेस दोस्तों इस तरह के बहुतरीन कॉलेटि मशिनों की जानकारी के लिए डॉल्फीन एप्लेंस में भार ज़ूरू कॉंटेक और वी